नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश। आज के वीडियो पर देखने वाले हैं एक विशेष बीमारी जो अभी के टाइम आपको कॉमनली मिल सकती है जब आप लगातार बार बार पानी में गीले होंगे और ये प्रॉब्लम मिल सकती है। ये होती है, इसमें क्या होते हैं आपके सीने में और पीठ में ये छोटे छोटे सफ़ेद सफ़ेद से धब्बे, जिसे हम सेहुआ बोलते हैं, आपने सुना होगा सेहुआ, या सफ़ेद सफ़ेद बिंदी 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 छोटे छोटे आपके सीने में या बैक साइड में आपको मिल सकते हैं, पीठ में आपको मिल सकते हैं, मिलते हैं। और इसमें कई बार लोग जो होते हैं लगातार दवा करते हैं, छोड़ते हैं, फिर आ जाते हैं, फिर करते हैं, फिर दवा लेते हैं, फिर ठीक होता है, फिर आ जाते हैं। इस प्रकार की समस्या से परेशान रहते हैं। लेकिन जो आपको आज मैं फार्मूला बताने वाला हूँ वो उसको यदि आपने नब्बे दिन उपयोग कर लिया तो फिर लाइफ में कभी आपको सेहुआ नहीं होगा। सेहुआ एक्चुअली में एक फंगल के द्वारा होने वाली बीमारी है। जो लोग, जिन लोग को बहुत अधिक पसीना आता है उन लोगों में प्रॉब्लम हो सकती है। जो लोग लगातार पानी के संपर्क में रहते हैं उन लोगों में हो सकती है। जो लोग उमस वाले एरिया में, नमी वाले एरिया में रहते हैं, डैम्प वेदर वाले एरिया में रहते हैं, उन लोगों को समस्या हो सकती है। उनके शरीर में ये जो फंगस के द्वारा बीमारी होती है। जब ये फंगस शरीर में लगता है इस प्रकार का, तो क्या करता है, हमारे शरीर में एक पिगमेंट जो है मेलानिन नाम का पिगमेंट प्रोड्यूस होता है। उसको निकालने वाली जो सेल होती हैं हमारे शरीर में होती हैं, मेलानोसाइट सेल्स होती हैं। ये जो फंगस होता है ये मेलानोसाइट सेल्स के फंक्शन को डिस्टर्ब कर देता है, या उसमें से निकलने वाले मेलानिन की जो प्रोसेस होती है या मेलानिन निकालने की जो प्रोसेस होती है उसको डिस्टर्ब कर देता है, उसमें ब्रेक ले आता है या उसमें खराबी ले आता है। जिस कारण से जो मेलानोसाइट सेल्स होती हैं वो प्रॉपर इस पिगमेंट को निकाल नहीं पाती हैं, और वो पिगमेंट नहीं निकलेगा तो उस एरिया में आपको क्या मिलते हैं, सफ़ेद सफ़ेद बिंदी मिलती है। क्योंकि हमारी बॉडी का जो कलर है वो मेलानो, मेलानिन नाम के पिगमेंट के कारण है ये कलर। जिसकी बॉडी का जो कलर है वो मेलानिन पिगमेंट के कारण होता है, वहां होते हैं मेलानोसाइट्स। और जब फंगस पहुंचेगा तो वो जहां पर नमी, खासकर जिनको पानी में गीले हो रहे हैं, जिसको पसीना आता है, तो सीने और पीठ में बहुत अधिक पसीना आता है, तो वहां पर कॉमनली होता है। तो वो उस मेलानोसाइट के फंक्शन को बिगाड़ देगा और वहां आपको सफेद स्पॉट ले आएगा, बिंदी बिंदी वाले, जिसको हम बोलते हैं सेहुआ बोलते हैं। ठीक है, इससे बहुत लोग परेशान होते हैं। कई बार वो एंटीबायोटिक, एंटी फंगल दवा खाते रहते हैं, कई प्रकार की क्रीम लगाते हैं, लोशन लगा लेते हैं, जब तक लगाते हैं ठीक रहता है, फिर वो लगाना बंद किए कुछ दिन फिर आ जाता है। तो आज मैं जो फार्मूला बताऊं उसको परमानेंटली वो ठीक करेगा। तो करना क्या है आपको, इस सेहुआ को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने कपड़ों को प्रॉपरली वॉश करना है। डेली आपको नए कपड़े पहनना है। दूसरा, बॉडी में सूखापन आपको रखना है। ठीक है, पहले तो आपकी बॉडी को क्या करना, जो जो भी कपड़े पहन रहे हैं उसको प्रॉपरली पर डे वॉश करिए, ठीक है, क्लीन करिए और उसको धूप में सुखाएं तो बहुत अच्छा होगा। फिर आप अपनी बॉडी को वॉश करें, पर डे वॉश करना है और खासकर कोई भी नीम वाला साबुन ले लीजिए, ठीक है। कई लोग को देखा है वो अपनी बॉडी वॉश नहीं करते, नहाते नहीं है, तो नीम का साबुन ले लें, नीम के साबुन से नहाना चालू कर दें। कोई भी जो नीम का साबुन आपको मिल जाए वो आप ले लीजिए, उससे आपके शरीर को धोना है, ठीक है। अगली बात क्या करना है, एक जो मैं आपको मेडिसिन बताने वाला हूँ उसको कैसे बनाना है। तो इस मेडिसिन को जो लगाना है हमको शरीर में, जो मेडिसिन उसको लगाने के लिए हमें क्या क्या, मतलब उस मेडिसिन को बनाने के लिए क्या क्या चाहिए। तो हमें चाहिए सबसे पहले कैलेंडुला नाम का होम्योपैथिक मदर टिंचर। कैलेंडुला नाम का होम्योपैथिक मदर टिंचर आप ले आइए मार्केट से, वो आप ले आइए पंद्रह एम एल। कैलेंडुला नाम का मदर टिंचर आप ले आइए पंद्रह एम एल और दूसरा आप ले आइए नारियल तेल पचास एम एल। नारियल तेल, हमें दो चीज चाहिए, कैलेंडुला मदर टिंचर चाहिए और नारियल तेल चाहिए। कैलेंडुला चाहिए हमको पंद्रह एम एल और नारियल तेल चाहिए पचास एम एल। यदि आपको सौ एम एल में बनाना है तो तीस एम एल कैलेंडुला ले लो और सौ एम एल ले लो आप क्या, नारियल तेल ले लो। लेकिन अभी आप कम में बनाइए, पंद्रह एम एल ले आइए और पचास एम एल नारियल तेल ले लीजिए। दोनों को एक बड़ी बॉटल में डाल दीजिए और मिक्स कर लीजिए। और मिक्स करने के बाद मिक्स करने के बाद इसको दिन में दो बार लगाइए। एक बार आप क्या करें, जब भी आप जॉब करने जा रहे हैं या स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, तब आप लगा लीजिए। और रात में सोने से पहले आप कम से कम सोने से एक दो घंटे पहले आप लगा लीजिए। रोजाना इसको लगाइए और नीम की साबुन का उपयोग करिए, ठीक। अपने कपड़ों को प्रॉपर वॉश करिए, अपनी बॉडी को पर डे वॉश करिए, बिल्कुल लगातार इसको उपयोग करें। नब्बे दिन करना है। हो सकता है कि आपका जो सेहुआ है दस दिन में ठीक हो जाए, हो सकता है चार दिन में ठीक हो जाए, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इसको आपको लगातार नब्बे दिन यूज करना है, तब परमानेंटली ये ठीक होगा, अदरवाइज नहीं होगा। कोई साइड इफेक्ट नहीं है। जो कैलेंडुला जो है गेंदे का जूस है, गेंदे से बनने वाली दवा है, बिल्कुल नेचुरल दवा है। इसको सिर्फ आप अप्लाई करिए। बेस्ट एंटी फंगल दवा है जिसको आप अप्लाई करेंगे सौ परसेंट रिजल्ट मिलेगा। बस आपको नब्बे दिन लगाना है। ठीक हो जाने के बाद भी रोजाना इसको आप अप्लाई करिए। जब बिल्कुल ठीक हो जाए तो दिन में एक बार अप्लाई करना चालू कर दीजिए, रात के रात सोने से पहले बस ये करिए और फिर आप देखिए कि आपका जो सेहुआ छूमंतर हो जाएगा। ठीक, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। इस प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।